Hello guys, welcome back to my tech channel तो आज रिव्यू करेंगे हम iPhone SE 2020 की So let's get started iPhone ने भी रिसेंटि आइफोन SE 2020 लाँच किया है जो के पहली बार मिड रेंज में आया है जिसकी स्टार्टिंग प्राइस $399 है इसका डिजाइन काफी लाइट और स्लिम है बाकी iPhone SE सिमिलर है iPhone 8 से बेजल सेक्शन भी वही दिया है टॉप और बॉटम में जो साइज है इसका वो है 4.7 इंच HD डिस्पले इसमें तीम कलर्स के वेरियंट्स आते हैं ब्लेक, वाइट और रड़ प्रंट में लगा है इसके 7 मेगा पिक्जल का प्रंट फेसिंग केमरा और टेच आइडी होम बटन बेक में सिंगल लेंज केमरा मिलता है जो के 12 मेगा पिक्जल का है जिसमें F 1.8 अपर्चर अप्टिकल में इस्टेबलाइजेशन पोर्टरेट मोड और लाइटिंग पोर्टरेट मोड मिलता है बट आइफ़म SE में नाइट मूड नहीं है बात करें इसके केमरा रिकॉर्डिंग के तो 4K 60 फ्रेम पर सेकंड विद आप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन के साथ रिकॉर्ड कर सकता है स्लो मो और टाइम लेप्स भी अवेलबिल है बात करें इसके प्रोसेसर की तो इसमें लगा है नियूरल इंजिन का A13 Bionic प्रोसेसर जो के modern technology चिप है यह वही चिप है जो iPhone 11 में आती है यह अब तक की fastest चिप है जो smartphone में यूज होती है स्टोरिज में आपको इसके तीन वेरियंट्स मिलते हैं जिसमें 64, 128 और 256 लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा और पे करना पड़ेगा अब आपके ने इसकी battery life की तो इसमें 13 hours का वीडियो watch time 18 hours का streaming video और 40 hours का audio listening timing प्रोवाइट कर सकती है यह capable है fast charging के लिए up to 50% battery life आपको 30 minutes में प्रोवाइट कर सकता है when using 18 work power adapter और higher ऐसा लगता है iPhone 11 के specification थोड़ा अप्डेट करके iPhone 8 में shift कर दिया है speaker solid है परखास नहीं camera performance overall best है बट zoom नहीं display भी अच्छा है बट वही HD LCD glass battery life भी long lasting है बट not super fast बस इसमें आपको सारे basic elements मिलते हैं जोके mid range में आपको अराम से मिल जा but as a positive side में किसी भी iPhone user को recommend करना चाहूंगा क्योंकि mid range में काफी upgraded specs वो भी iPhone में great deal है यार सो मेरा opinion अगर आपको पसंद आ रहा हो तो like करें share करें comment करके बनाएं कौन से feature आपको जादा अच्छा लगा और make sure subscribe my tiny tech channel मुझे इंस्टा पे भी follow कर सकते हैं आप ऐसे ही amazing video आती रहेंगे तब तक के लिए peace out अगर आप करें